Dear student, we have to discuss international investment for sustainable development. अब हम बात कर रहे हैं इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट की। डेवलपिंग कंट्री के लिए जो सबसे बड़ा इशू था वो फाइनेंस का था। फाइनेंस की अवेलेबिलिटी, फंड्स की अवेलेबिलिटी और फिर एलोकेशन ऑफ द फंड्स। अब जो इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट थी उन्होंने कुछ फंड्स प्रोवाइड किए डेवलपिंग कंट्रीज को for the purpose of sustainable development. अब इंटरनेशनल जो इन्वेस्टमेंट थी उनको एक सबसे बड़े चैलेंज का सामना था और वो थी governance of the international investment. Problem ये था कि जो फंड्स जिस मकसद के लिए दिया जा रहा है वो सिर्फ उसी मकसद के लिए इस्तेमाल होना चाहिए, उसके अलावा नहीं होना चाहिए। अब डेवलपिंग कंट्रीज़ के लिए जो है लाज़मी बात है कि उनके लिए एक सुनहरी मौका है कि उनके पास बहुत ज़्यादा फंड्स आ रहे हैं और वो फंड्स वो कहीं भी खर्च कर सकते हैं। अब ये एक सीरियस शॉर्टकमिंग है। देखें, इंटरनेशनल जो इन्वेस्टमेंट है उसका फोकस है सस्टेनेबल डेवलपमेंट। सस्टेनेबल डेवलपमेंट के जितने भी गोल्स बने हुए हैं उनके एरियाज के अंदर उन्होंने अपनी इन्वेस्टमेंट करनी है, चाहे वो साफ़ पानी की बात हो, चाहे इन्वायरमेंट की बात हो, पोल्यूशन की बात हो, चाहे उसके बाद हंगर की बात हो, पॉवर्टी की पॉवर्टी की बात हो, उन्होंने उसके ऊपर गुफ्तगू करनी है। उन्होंने फंड्स उसके मुताबिक प्रोवाइड करने हैं। यानी अगर आपने ECE को स्टैब्लिश करना है, उसकी टीचर्स ट्रेनिंग है, तो उसके फंड्स आपको मिलेंगे और आप डेवलपिंग कंट्रीज बाउंड हैं उस फंड को उसी एरिया में खर्च करने के लिए।
दूसरी तरफ इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट को जो है करते हुए इस बात को फोकस करना है, या यूं समझ लें कि इस बात को मॉनिटर करना है कि जो फंड जिसके लिए लिया गया है, क्या एग्रीमेंट को फाइनल किया गया, क्या रूल्स एंड रेगुलेशन के मुताबिक उसी जगह उसको फंड को खर्च किया गया, या वो फंड्स किसी और मकसद के लिए तो खर्च नहीं किया गया। अब ये जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो है ये एक क्रूशल है, और क्रूशल जो है वो इस हवाले से है कि अगर फंड्स जो हैं वो किसी और जगह पे यूटिलाइज हो गए, या दूसरे लफ्ज़ों में ये समझ लें कि फंड्स मिसयूज़ हो गए या अप्रोप्रिएट यूज़ नहीं हुआ, तो वो टारगेट अचीव नहीं हो सकेंगे। अब जब कोविड कोविड नाइन्टीन की बात करते हैं तो वो जो क्राइसिस आया उसके अंदर जो एस डी जीज गोल्स थे उनका जो डेवलपमेंटल प्रोसेस था और उसको जो चेक एंड बैलेंस था उसके ऊपर काफ़ी कंप्रोमाइज़ हुए, या यूँ समझ लें कि हम कह सकते हैं कि वहाँ पे उसके हवाले से अगरचे एक तरफ तो जब हम बात करते हैं तो हम कहते हैं कि जो है ना कुछ क्वालिटी जॉब्स भी आई, कुछ इनोवेशन भी आई, कुछ ह्यूमन कैपिटल जो है वो भी डेवलप हुआ, including the women, living standard जो है वो भी थोड़ा रेज हो गया, हमारी जो इन्वायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी थी वो भी बेहतर हुई। लेकिन इन तमाम चीज़ों के साथ साथ वो जितने भी ममालिक थे उनके अंदर ये इंश्योर करना बहुत ज़रूरी था कि जितने इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट हैं क्या वो वाकई ही उन्हीं चीज़ों पर ख़र्च की जा रही है जिनका तयन किया गया है, और क्या उससे वो मुनासिब या बेहतर या फुली रिज़ल्ट आ रहे हैं जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। अगर तो इन्वेस्टमेंट ठीक है तो इसका मतलब है उसकी आउटपुट भी ठीक होगी, आउटपुट ठीक होगी तो जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट के गोल्स हैं वो मैक्सिमम अचीव हो सकेंगे।